अगामी लोगसभा चुनाओं से पहले भारत निर्वाचन आयोग की टीम ने पत्ना पहुंची और वही मंगलवार को राजनीतिक दलों के प्रत्विदियों के साथ बैठकी बुद्वार को मुख्य निर्वाचन आयोग के राजी पुमार ने प्रेस कॉंफरेंस कर बताया कि बिहार में 7.89 लाक नए वोटर पहली बार लोगसभा चुना में वोट डालेंगे आपको बता दें उन्होंने ये भी कहा कि बुजर्व वोटरों के लिए निर्वाचन आयोग की टीम उनके घर जाएगी ताकि वे अपने मता अधिकार का खीक तरीकी से फेयोग कर सके वहीं सबसे पहली बार बिहार में अगर आपको याद हो तो 2020 का जब अलक्षिन हुआ था कौवित के दौरान उस समय भी मुझे आने का मौका यहां मिला था एज एलक्षिन कमिशनर तो उस समय पहली बार यह वेवस्ता शुरू की थी कि घर में जो सीनियर सीनियर सिटिजनस हैं उनके जाके बोट लाहे जाए और अब यह वेवस्ता पूरी कंट्री में लागू है और इस एलक्षिन से पूरे देश में यह वेवस्ता लागू हो और जिनकी भी 40% से अधिक की disability है उनको घर जाके हम बोट लेंगे बाकी इसके अतरिक तो उनको अगर नहीं बहुत सारे लोग नहीं लेना चाहते हैं घर से बोट वो बूथ पर आना चाहते हैं और हम भी बेवस्ता कर रहे हैं उनके लिए कि उनको अलक से लाइन मिले उनको वीलचेयर मिले और ऐसा मौका मिले कि persons with disability जब बूथ पे आएं और हम सब उनको एक्स्ट्रा फैसिलिटेशन दें तो सोसाइटी में भी एक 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 एक्सामपिल सेट हो यानि अगर बूथ पे हम उनकी देखवाल कर सकते हैं उनको इक्कुटी दे सकते हैं तो बाकी भी समाज में फिर railway station पर, airport पर, market में हर जगे उनको सुविधा मिलनी चाहिए ऐसा एक प्रियास हमारा है कि ये चीज़ हम establish करें similarly बुज़र्गों के लिए भी हमारे जो old days के जितने भी बोटर्स हैं जो हमारे लिस्ट में शामिल है उनको भी हम घर जाकर बोटिंग की सुविधा प्रदान करेंगे और जब बोटिंग होगी तो साथ में एक टीम जाएगी जो वीडियोग्राफी भी करेगी और पॉलिंग केंडिडेट को भी इजाज़त है कि वो साथ में अपने लोगों को भेज सकते हैं लास्ट माइल तक भी हम लोग पहुँचेंगे ये जस्ट कुछ गिलिमसिज हैं यानि जहां भी बूट्स हैं चाहें दियारा में जाना हो चाहें बोट से जाना हो हम इतनी व्यवस्ता करने की कोशिश कर रहे हैं तो कोई भी छुटना नहीं चाहिए अब एक अपेक्षा भी है कि हम पूरे अलेक्शन को बिलकुल इंडूस्मेंट फ्री मनी पावर से दूर रखें किसी भी परकार की किलेक्टरिंग और किसी भी परकार के गलत चीजे ना होने बाएं तो एक एप्लिकेशन है जिसको आपके सहोग से हम सब के साथ तक पहुचाना चाहते हैं इसका नाम है सी विजल यानि विजलन्ट सिटीजन अगर आप जागरूख हैं तो आप कोई भी शिकायत है किसी भी भूत के बारे में हम अपने से ले लेंगे longitude latitude आपका हम अपने से ले लेंगे और जो भी nearby हमारी वो होगी when SST होगी को FST होगी कोई sector magistrate होंगे दो किलो मिटर में तो कहीं न कहीं होंगे उनको हम सौ मिनिट के अंदर अंदर वहां भेज़के उसकी inquiry कराके post करेंगे website पर कि क्या विशेय था उस पर क्या हमने किया वो सही था गलत था पार्शेली सही था और उस पर कमिशन ने ये काम किया इसका बहुत लाब मिला है और विहार सियो भी इसके बारे में एक सचेत campaign चला रहे ताकि citizens भी नागरिक भी और विहार में तो politically नागरिक जागरूख हैं तो वो गलतियां होने से रोकें इससे हमें बहुत लाब मिलेगा जो political parties ने कहा था कि हमें बराबर की सुविधा मिलनी चाहिए यानि अगर हम किसी चीज़ को मांगते हैं तो हमें पहले मिले दूसरे को ना मिले जो पहले मांगे उसको मिले तो उसके लिए एक सुविधा पोर्टल की विवस्ता है तो जो भी candidate या जो भी political party इस सुविधा पोर्टल पर पहले किसी entitlement को apply करेंगे उनको पहले मिलेगा दूसरे को बाद में मिलेगा तो example यानि एक ground उन्होंने कहा कि हमें चाहिए एकस पार्टी ने कहा और वाई ने उसके बाद कहा तो एकस को पहले मिलेगा इसी तरीके से voters के मदद के लिए भी एक help line है जिसको आप अगर download करेंगे तो बहुत आपको बहुत सुविधा है और बहुत जानकारी उसमें मिलेगी बियलो कौन है पोलिंग स्टेशन कौन है आपका candidate कौन है चुनाओ का परिणाम क्या है नए सर्कुलर्स के हैं हर चीज़ इसमें देखने को मिलेगी आप अपना number डालें आपको अपना epic भी download कर सकते हैं अगर आपका mobile number उसमें linked है तो friends एक और बहुत important जानकारी है वो है know your candidate KYC आप किसको vote देने जा रहे हैं उसको जानने की right public का है you have a choice so that you take an informed decision तो KYC में क्या आपको जानने को मिलेगा कि किसी भी candidate की क्रिमिनल background तो नहीं है अगर किसी candidate की criminal background है तो इस पर आपको मिलेगी साथी साथ पिरती एक ऐसे candidate को जिसकी criminal background है उसको तीन बार newspapers में add देना पड़ेगा कि उनकी क्या criminal background है और टीवी में भी देना पड़ेगा और इस website पर इस जगे पर भी आपको यह जानकारी मिलेगी तो यह आप informed voter के रूप में इस जानकारी को प्राप्त करें और अपना बिलकुल मन बनाएं कि किसको आपको बोट देना है जानना आप तक सुविधा और जानकारी पहुचाना हमारा काम है उसके बाद आप क्या करना चाहते हैं यह आपके voter का कारे है अगर electoral participation कैसे बढ़े आपको यह बहुत अच्छी फिगर नहीं है बिहार में जो जनरल election में voter participation था वो 57.33 परसेंट था यह national average 67 परसेंट से 10 percentage पॉइंट कम था और यह भी एक irony है कि इतनी जागरत स्टेट में यह second lowest था पूरी country में जेंट के वाज लोएस्ट एट 45 परसेंट बिहार वाज 57 परसेंट सो हमारी अपेक्षा है इस बार प्रियास से बहुत कि हम यहां voter की percentage को voting की percentage को बढ़ाएं तो कैसे बढ़ाएंगे हमने ऐसी 75% total urban aces ऐसी हैं जिसमें voter turn out बहुत लो है पटना साहिब one of the main places है जिसमें बहुत कम है 31 aces ऐसी हैं जो nine districts की जो identify की गई है तो कहने का मतलब है कि हमने एक program बनाया है targeted intervention plan जिसमें हम भूत तक गए हैं कि कौन सी constituency state average से नीचे है और उस constituency के कौन-कौन से बूत state average से या district average से नीचे है यानि एक जैसी चीज सारे district में चले ये नहीं है जगा जगा में क्या परिशानी है क्यों लोग नहीं आ रहा है इसके लिए बहुत सघन प्रियास किया गया है और मुझे उमीद है कि जो रेलेक्टरल रोल्स की purity बढ़ी है जिन लोगों को नहीं रहना चाहिए था जो हटे हैं और जितने नए लोग जुड़े हैं जिसमें से यंग लोग जुड़े हैं तो ये बोटिंग परसेंटेज निश्यत रूप से बढ़नी चाहिए और पुने आपके माध्यम से दुबारा अनुरोत करना चाहता हूँ कि सब लोग बोट देने के लिए जरूर जरूर आए तो देखा आपनी चुनाव आयोग ने कहीं न कहीं बुजर्ग लोगों के लिए बड़ी सौगाती है जिसमें से जादा से जादा ओटर अपनी वोटिंग सुविधा का लाब उखा सके ऐसे में चुनाव आयोग ने ये सारी सुविधाएं देकर कहीं न कहीं बुजर्गों के लिए एक बड़ा तौपा दिया है ऐसे में आपकी क्या रहे होगी कि चुनाव आयोग ने तुकिया वो सही कियों या गरत आप हमें अपनी प्रतिक लिए चरोर दीजीगा अपलाल के लिए बस इतना ही बेस और दुनिया की तमाम खबरों के लिए साथ बने रहे हैं नेक्स नाहीं में लिए पर